नमस्कार दोस्तो उन्नती कमपेटिशन क्लासिस के यूटूब चैनल में आप सभी का फिर से एक बार हार्दिक स्वागत है आज के इस वीडियो में मैं आप से क्या बात करने बाला हूँ वो आप बहुत अच्छे से जानते होंगे यह है लुसेंड बुक का वीडियो पार्ट फॉर इससे पहले कि हम लोग पार्ट बन पार्ट टू और पार्ट थ्री और लेडी हम लोग डिसकस कर चुके हैं इस वीडियो में हम बात करेंगे Lucent book के बारे में, उसकी summary के बारे में उसके important facts के बारे में जो आपके exam के point of view से काफी important होंगे अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो please इसको like करिएगा और जो भी friend आपके competition के त्यारी कर रहे हैं उन तक इस वीडियो को share करना please मत भूलिएगा चलिए शरू करते हैं Part 4 में होगा केवल और केवल सैव धर्म के बारे में देखिए भगवान सीव की पूजा करने वाले को क्या कहते थे सैव एवं सीव से संबंदी धर्म को सैव धर्म कहते थे जो सिब से संबंदी धर्म होगा उसको बूलेंगे सैव धर्म और जो पूजा करेंगे उनको बूलेंगे सैव आगे बात करते हैं कि हम लोग सीवलिग उपास्णा का प्रारभि प्रातत्रीक साक्षे हरप्पा संस्क्रिति के अपसेशों से मिलता है हडपा संस्कृति ने संबंदित हमने पार्ट वन में डिस्कस करा था और हडपा संब्यता संस्कृति है यहां से हमें स्वास्तिक की प्राप्ति हुई थी स्वास्तिक कौन सी संस्कृति की देने आप से अग्जामें पूछेगा तो आपको याद अगना है हडपा संस्किति की देखे रिग वेद में सिव के लिए रूद्र नामक देवता का उल्ले करा गया है और अर्थर वेद में सिव को भव, सर्व, पसुपती एवं भूपती कहा गया है लिंग पूजा का पहला इस पस्ट वर्णन मतश्य पुराण में मिलता है जो जो वर्ड इस वीडियो में आप लोग देख रहे हैं की हाइलाइट्स हैं वो इंपॉर्टेंट केवर्ड हैं आप उसको प्रे नोट्स में लिख लिजिए और उससे सम्मंदित फैक्ट आप याद करिए आगे हम बात करते हैं और लिंगायत नेक्ष्ट पासूपत संप्रद्याय स्यव का सरवादिक प्राचिन संप्रद्याय है इसके संस्थापक थे लकुलिस जिने भगवान सिव के 18 अफ्तारों में से एक माना जाता है आगला जो केवल important fact है आपके exam के पाउट अबे से वो है आपका महावरत धर काला मुख संप्रदाय के अनुआईयों को सिव पुराण में महावरत धर कहा गया है इस संप्रदाय के लोग नर कपाल में ही भोजन जल सथा सुरापान करते हैं करते हैं अपने सरीपर बोड़ाए रहा है पुरी बोडी में लेते हैं जैसे water हुता है मतला बभूस्य पुर्य बड़ी में लोग लगाते थे इनको क्या बोलते थे इनको बोलते थे महा वरत्धर आगला जो फैक्ट है देखिए बाकी के पड़ सकते हैं बड़ मैं के वल उन्हीं फैक्ट की बात कर रहा हूं जो आपके एक्जाम के लिए बहुत जरूरी है आपको पता होनी चाहिए यह फैक्ट अगर जरूरी है देखिए एलोरा के परसित किलास मंदिर का निर्मान किसने कराया था ये कराया था राष्ट कुटो ने आप याद अखना यहां से एक नहीं कुशन बनता है कि एलोरा मंदिर या फिर किलास मंदिर का निर्मान किसने कराया था तो आपको याद अखना है राष्ट कुटो ने कुशान सासकों की मुद्राव पर सिव एवं नंदी का एक सांथ अंकन प्राप्त हुआ है किस सासकों की मुद्राव में सिव और नंदी का एक सांथ चित्रन मिला है अंकन करा गया तो यह कुशान सासकों की मुद्राव पर अगला दिखो धर्म है वो है वैशनव ध धर्म के विशय में अगर हम बात करें कि प्रारमी जानकरी हमें प्राप्तवी उपनी सिदों से और इसका विकास भागवत धर्म से हुआ था और व्याश्रम धर्म के परवर्तक कौन थे भगवान क्रिश्ण थे जो व्रश्यन कबीले के थे और जिनका निवात स्थान क्या था मतुरा क्रिश्ण का उलेक सबसे पहले चांदों गया उपनिशेद में देव की पुत्र और आंगीरस के सिस्थे के रूप में हुआ था विश्णू के दस अफ्तारों का उलेक याद रखिएगा कहां पर मिलता है विश्णू के दस अफ्तारों का उलेक विश्णू भगवा नाम नहीं पूछेगा लेकिन पूछ सकता है कि आप प्यूंब भैष्डवर में इस्वर को बात को दिया जग जाता था भक्ति को आप याद रखेगा कौन सी बात को सबसे जला इंपॉर्टेंस मिलती थी वैश्णाम धर्म में वो मिलती थी भक्ति को ठीक है कि अब बढ़ते हैं हम लोग थोड़ा सा और आगे इसलाम धर्म के बारे में बात करें लिए बहुत इंप४ॉटन फैक्ट करीं तो इसलाम धर्म के लिए आप कम से कम एक नोटबुक को पहने उठागर ठीक है कया यहां यहां-स अपके पास बिश मैंट वाला नोट को तरीके से फिनिश कराने का मैं चाहूं तो इसको वन टूवन लाइन टू लाइन पढ़ सकता हूं लेकिन कमेंट से यह आते हैं कि सर ऐसा रखता है कि जैसे आप कोई नूस पढ़ रहे हूं थोड़ा समझाओ तो इसलिए मैं एक एक पॉइंट पर फोर्स कर रहा हूं जिसक हैं उसके बाद इनके पिता का नाम अब्दुल्ला था और माता का नाम था अमीना देखिए आगे हम बात करते हैं कि इसमें कि हज्रित महम्माद साहब को 610 एसवी में मक्का के पास हीरा नामक गुफा में ज्यान के प्राप्ति हुई थी इनकी गुफा का नाम क्या था इनक उसके द्वारा इसको एक पुत्री की प्राप्ति हुई थी पुत्री का नाम था फातिमा और उसकी महरिज हुई थी मतलब इनके दमात का नाम था अली हुसैन अली हुसैन नाम बहुत फेमस नाम है और कई बार इसाम में पूछा जाता है अली हुसैन क्यों फेमस है क्यों प कौन सा है वो है कुरान पैगंबर मुहमद साहब ने कुरान की सिक्षाव का उद्देश दिया हजरत मुहमद साहब की जो डैथ हुई थी वो ही थी 8 जून 632 एस वी को ये बर्ट से एक्जाम में केबर पूशा गया है तो आप इसको याद करिएगा और उसके बाद इन्हें मदिना में दफनाया गया था कहते ने मक्का से मदिना की यातरा तो मदिना में क्या करा गया है हजरत मुहमद साहब को दफनाया गया है मुहमद साहब की मिर्ट्यू के बाद इसलाम सुनी तथा सिया नामक दो पंतों में डिवाइड हुआ इसलाम धर मिर्ट्यू के बाद क्या हो गया? दो भागों में डिवाइड हो गया एक किलाया सुनी एक किलाया सिया सुनी उन्हें कहते थे जो सुन्ना में विस्वा सकते थे अब सुन्ना को अन्हें बात करते हैं लेकि सुन्ना पैगंबर मुहम्मद साहब के कत्नों पर तथा उनके कालियों के बारे में लोगों को बताते थे तो सुन्नी का काम यह हुआ उसके बार बात करते हैं सिया की सिया अली की सिक्षाओं में विस्पास करते थे तता उन्हें मुहम्मद साहग के नियाय संपत उत्राधिकारी मानते थे अली मुहम्मद साहग के दमाद थे उत्राधिकारी उसके बाद कौन बने वो बने अली मुहम्मद अली जो थे मनलब जो उनके दमाद थे चलते रहा अली अली के बाद उनके पुत्र टीक है? ना तो अली का नाम लेगा नहीं अली के पूत्र कापसे गुजा में पुछेगा बास करेगा खलीफा के आगे बढ़ते हैं हम WHO की पैगंबर Gobind और के उत्रा दिकारी उसके बाद में क्या हो गया उत्तरा धिकारी को क्या बोलते थे खलीपा और इसलाम जगत में खलीपा पद 1924 के बाद क्या हो गया समाप्त हो गया 1924 को ये लाश्ट खलीपा थे और 1924 में खलीपा पद किसने समाप्त करा ये थे तुर्की के सासक मुस्तफ़ा कमार पासा ने इस पद को खलीपापद को पूरी तरह से समाप्द कर दिया आप यार रखेगां 1924 और खलीपापद इसमें समाप्द तरह वो कौन से सासक थे तुर्की के सासक आगे बात करते हैं हम लोग की मौमद साहब पेगंबर के जरम दिन पर क्या होता है इदे मिलाद उल नभी पर मनाया जाता है अब हम बात करते हैं इसाही धर्म की इसलाम धर्म के बारे में हम बात कर चुके हैं अब हम बात करेंगे इसाही धर्म के बारे में भी ठीक है, इसाय धर्म के संसापक की बात करी जाए, ये संसापक थे इसा मसी और इनका जो परमुक गरंथ है वो है बाइबल, आप याद रखेगा परमुक गरंथ क्या है इनका बाइबल, और इनका जनम कहां पे हुआ, बात करी जाए, जनम की जनम इनका हुआ, जैरुसलम क माता का नाम Merry Christmas बोलते हैं तो माता का नाम Merry था और Christmas इनके जनम पर में बनाया जाता है इसा ने अपने जीवन के परथम पहले 30 वर्स उन्होंने क्या करी एक बड़े की रूप में कारे करा ये एक बड़े थे बैतल हिंद के निकट नाजरेत में इन्होंने बिताई तीस वर्ष सक इन्होंने क्या करा एक बड़े के रूप में अपना कारे करा और इसा मसी के दो फेमस स्टुडेंट थे दो फेमस सिस्टे थे एक का नाम था एंड यूज एवं पीटर इसा मसी को सूरी पर किसने चड़ाया था उसका नाम क्या था यह था रोमन गवर्नर और उसका नाम था पोटियंस याद रखेगा पोटियंस यह ऐसा से सीजर में टेवर पूछा गया तो इसमें मैं कहा रहा हूँ कि आप से आप नोट्स बना लीजिए नोट्बू को पैन उठा देजिए और इस सबको बड़े ध्यान से नोट करिए अब बात करते हैं कि इसाई धर्म का सबसे पवित्र चिन कौन सा है, सिंबल क्या है या पिर प्रतीक क्या है, तो इसका प्रतीक चिन है, क्रॉस देखें, इसाई तरी तत्म में विस्पास रखते थे, वे हैं इस्वर पिता, इस्वर पुत्र, इस्वर पवित्र आत्मा अब हम देखते हैं मगत राज्ये का उतकर्स मगत के सबसे प्राचिन वंस के संस्थापक ब्रमद्रत थे, इसकी राजधाने ग्री ब्रज, जिसको बोलते थे, राज ग्रह थे जरासंग ब्रमद्रत का पुत्र था, ठीक है, जरासंग कौन था, ये था ब्रमद्रत का पुत्र हर एक मंस के संस्थापक बिंबी सार मगद की गत्टी पर 544 इसब पुर्व में बैठे थे और उसके बाद वह बोध धर्म के अनुवाई बन गए बिंबी सार ने ब्रहमदत को हरा कर अंग राज्ये को मगद में मिला लिया और बिंबी सार ने राजगरा के निर्मान कर उसे अपनी राज़ानी बनाया अब बात करते हैं most important fact की कि बिंबी सार ने मगद पर total 52 वर्सों तक सासन करा आप याद रखेगा बिंबी सार ने मगद पर कितने वर्सों तक सासन करा ये करा 52 वर्सों तक आपसे सासन कितने वर्सुत करा एक्जाम में ये भी कई बार पूछ लेता है इसलिए मैं इसको हाइलाइट करा है आगे बढ़ते हैं देखिए बाकी के फैक्ट आप रीट कर सकते हैं वीडियो को पाउस करके मैं बढ़ता हूँ फिराल इंपार्टिंट पैक्ट के और कि बिम्बी सार की हत्या करी थी उसके पुत्र अजात सत्रु ने और अजात सत्रु की भी हत्या उसके पुत्र ने करी थी आगे हम देखेंगे इस वीडियो में ठीक है विम्भी सार की हत्या उसके पुत्र अजाद सत्रू ने कर दी थी और 493 इसापुर्व में मगत की गद्धी पर ये बैड़ गया अजाद सत्रू का उपनाम क्या है वो है कोनेक और 32 वर्चों तक मगत पर इसने सासन करा और अजाद सत्रू प्रारंब में जैन धरम का अनुआई था अजाद सत्रू के सुजोग्य मंत्री का नाम वर्च काड़ था और इसी कि सहता से अजाद सत्रू ने विसाली पर विज़पराप्त की अजाद सत्रू की हत्या उसके पुत्र उदाईन ने की ठीक है इसका पुत्र कौन था उदाईन बिम्बी सार की हत्या उसके पुत्र अजाद सत्रू ने करी अजाद सत्रू की हत्या उसके पुत्र उदाईन ने करी कब करी? 461 इसा पुर्व में कर दी और वहबाद में क्या होगे? गज़्धी पर बैढ गया अब बात करते हैं पाठली पुत्र की स्थापना किसने करी? उदाइन ने पाठली पुत्र की स्थापना करी 412 इसा पुर्व में अपदस्त करके मगत पर सिसुनाग वन्स की स्थापना की और सिसुनाग ने अपनी राज़ानी पाठली पुत्र से हटा कर विसाली में स्थापित करी सिसुनाग का उत्रादिकारी काला सोग पुने राज़ानी को पाठली पुत्र ले गया और सिसु नागवंस का अंटिम राजा कौन था नंदिवर्धन नंद वनस का संस्नापक था अब नंद वनस का संस्थापक कौन था? और नंद वंस का अंतिम सासक घनानन था संस्थापक था इसका महा पदमनन और अंतिम सासक था घनानन दोनों को नोट्स में लिख लेज़ेगा क्योंकि ये भी कई बाइल्जामे बुशा गया है यह सिकंदर का समकालिन था इसे चंद्रगुप्त मौरिय ने युद्ध में प्राजित करा और मगत पर एक नए वंस मौरिय वंस की स्थापना इसने करी अब बाग करते हैं हम लोग सिकंदर के बारे में सिकंदर का नाम आप सभी ने सुना होगा सिकंदर का जरम की बात करी जा है तो इसका जरम हुआ था 1365 इसा पुर्व में और पिता का नाम था फिलिप आप याद रखेगा फिलिप और सिकंदर अरस्टू का सिश्य था इनके गुरू का नाम क्या था सिकंदर के गुरू का नाम पूछा जाए तो उसमें याद रखेगा सिकंदर अरस्तु के सिस्य थे या अरस्तु या सिकंदर के गुरू थे सिकंदर ने भारत विजय का अभियान 326 इसापुर्व में प्रारंब किया और सिकंदर का सेनापती सेलुकस निकेटर था सिकंदर का सेना पती कौन था उसका नाम क्या था उसका नाम था सेल्यूकस निकेटर सिकंदर को पंजाब के सासक पूरस के साथ युद्ध करना पड़ा जिसे हाईडे स्पीज के युद्ध या जहिलम के युद्ध के नाम से जाना जाता है सिकंदर की सिना ने व्यास नदी को पार करने से मना कर दिया और सिकंदर इस्थल मार्ग द्वारा 325 इसापुर्व में भारत से लोटा सिकंदर की डैत कब हुई 323 इसापुर्व में बेबिलोन में 33 वर्ष की अवस्था में सबसे कम उमर के अवस्ता में किसके डायथ हुई थी वो है थी सिकंदर की कब हुई थी 323 हीसा पुरू में बेबिलोन में और सिकंदर का जल सेरापती कौन था वो था निरियाकस अब हम बात करते हैं मौरेवांस के बारे में मौरे समराजी के बारे में इसका संस्थापक कौन था इसका संस्थापक थे चंदरगुप्त मौरिया इनके चनम के बारे में बात करीजिया जनम हुआ 345 रिसापुर्ण में और गढ़ा अनंत को हुराने में चानके ने चंदरगुप्त मौरिया की मदद की साहे था कि जो बाद में चंदर गुप्त का परधान मंतरी बना चानक्य को क्या बोलते हैं चानक्य के काफी सारे नाम है चानक्य को कौटेल लिख बोलते हैं चानक्य को विश्वन गुप्त भी बोलते हैं तीनों नाम एक ही है और इनके दोरा लिखी पुस्तक का नाम है अर्थसास्त्र जिसका सम्मन्द राजनिती से था आगे बात करते हैं चंद्रगुप्त मगद की राजगदी पर 322 एसा पुर्व में बैठा और चंद्रगुप्त जैनधर्म का अनुवाई था चंद्रगुप्त ने अपना अन्तिम समय करनाटा के स्रमण बेल गूला नामक इस्थान पर बिताया चंद्रगुप्त ने 305 एसा पुर्व में सैलुकस निकेटर को हराया था आप याद रखेगा चंद्रगुप्ट ने 305 इसा पूर्व में सैलुकस निकेटर को हराया था अगला जो फैक्ट है वो है कि चंद्रगुप्ट मौरिय ने जैनी गुरु भदर भावु से जैन धर्म के दिक्षा ले थी आगे हम बात करते हैं मैगसनेस के बारे में कि सैलुकस निकेटर का ये राजदूद था और जो चंद्रगुप्ट के दरबार में आया था एक्जाम में आपसे यहां से यह पूसता है कि मैगसनेस किसके दरबार में महरत आया था तो आपको याद अखना है चंद्रगुप्त के दरबार में और ये किसका राजदुत था ये था सैलुकस निकेटर का मैगस ने इसके द्वारा लिखी गए पुस्तक का नाम था इंडिका ये बुक काफी फेमस बुक है इस बुक का नाम आप इसके मत करिएगा बात करते हैं आगे कि चंद्रगुप्त मौरेय और सैलुकस के बीच हुवे युद्द का वारन एपिया आनस ने किया था पुलू टार्क के अनुसार चंद्रगुप्त ने सैलुकस को 500 हाती उपहार में दिये थे ऐसा किसने कहा था ये कहा था पुलू टार्क ने कि चंद्रगुप्त ने सेल्योकर्स को विदाई के समय 500 हाथी उपहार में दिये थे चंद्रगुप्त मौरे की डैथ जो हुई थी 298 में सरवन बेल गोला में उपवास के द्वारा अब बात करते हैं बिंदु सार के बारे में बिंदु सार के बारे में अगर हम लोग काफी बात करें तो बेकार होगा लेकिन हम केवल उसी फैक्ट के बारे में बात करेंगे जो इंपॉर्टन होगा चंद्रगूत मौरे का उत्रदिकारी कौन बना बिंदु सार हुआ और 298 इसमें बगत की राजगत्य पर ये बैठा अमित्र घात के नाम से बिंदु सार जाना जाता है बिंदु सार का एक दूसरा नाम भी है जो नाम है अमित्र घात अमित्र घात का अर्थ होता है सत्रू का विनास करने वाला, सत्रू विनासक बिंदु सार आजीवक संप्रदाय का अनुवाई था वायू पुराण में बिंदु सार को भद्र सार कहा गया है या फिर वारी सार कहा गया है Next जो fact है वो है स्ट्रेबो के अनुशार सीरिया नरेस एटीयोकस ने बिंदु सार के दरबार में डाई मेकस नामक रास्तूत भेजा इसे ही मैगसनेस का उत्रदिकारी माना जाता है जैन गरंथों में बिंदु सार को सिंग सेन कहा गया है जैन धर्मों में बिंदु सार को किस नाम से जाना जाता है किस नाम से पुकारा गया है किस नाम से इसको नाम कनिसका करा गया है इसको बोला गया है सिंग सेन बिंदु सार के सासनकार में तक्षिरा में हुए दो विद्रोग का वरणन इस विद्रोग को दमाने के लिए बिंदु सार ने पहले सुसीम को भेजा और उसके बाद में भेजा अशोग को देखिए बिंदू सार जो था वो अशोग को बिलकुल भी अच्छा नहीं मान का था क्यों? क्योंकि इसके स्कीन पर बहुत सारे बिलेक बिलेक कलर के स्पार्ट थे दाने थे पूरी बॉड़ी में और सुसीम जो था काफी सुन्दर था दिखने में वो चाहता था बिंदू सार की सारा सामरज्य वो सुसीम को दे इसका भाई था ये लेकिए वास्ता में इसको युद्र की कोई भी नौरिज नहीं थी वास्तविज्ञान जो था वो अशोग के पास में था वाकिए इसकी बहुत लंबी नहीं है शोग की वो किसी है और से मैं आपको बताऊंगा बढ़ते हैं फिलाल आगे देखिए इसमें जो फैक्ट है वो है आपका अगला फैक्ट की बोद विद्यान तारानाथ ने बिंदू सार को सौले राज्यों का विजेता बताया है बिंदू सार को सौले राज्यों का विजेता किसने बताया है उसका नाम क्या उसका नाम है तारानाथ और ये कौन थे ये थे बोद विद्यान अब हम बात करते हैं अशोग के बारे में बिंदु सार का पुत्र अशोक, बिंदु सार का उत्रदिकारी अशोक महान हुआ, जो 269 इसापुर में मगत के राजगदी पर बैठा, राजगदी पर बैठने के समय अशोक अवंती का राजयपाल था, राजगदी पर बैठने से पहले वो कहां का राजयपाल था, एक्जाम मिलता है अशोक का नम वास्तम अशोक था ये कहां से मिलता है भई ये मिलता है मासकी और गुर्जरा के अभिलेक में अब बात करते हैं पुराणों में अशोक को अशोक का वर्धन कहा गया है पुराणों में अशोक को में कलिंग पर आकर मन किया कलिंग कहां पर है उड़ी सामें और कलिंग के रजा उस तो में कौन थे वो थे खार विल इन दोनों के मद्धिय कलिंग का युद्ध हुआ और जिसमें असोग की विजए हुई ठीक है और उसके बाद कलिंग की राजधानी थी तोसली पर इसने इसलिए मैं बता रहा हूँ आपको उप गुपता आप याद रखेगा इसको नोट करिएगा अगला जो है देखिए आप नीचे देखिए आप इस बुक में आई गिया देखिए उप गुपत नामक बोद भिख्शू ने अशोक को बोद धर्म की सिक्षा देई अगला जो फैक्ट है अशोक ने आजीविको को रहने ही तो बराबर की पहाड़ियों में चार गुफाओं का निर्मान कराया जिनका नाम था चार गुफाओं का नाम था कर्ज, चोपार, सुदामा एवं विश्व जोपड़ी अशोक का पोत्र दसरत ने आजीविको को नागर जुन गुफा परदान की थी अशोक की माता के बारे में बात करी जाए, माता का नाम था सुभांद रहेंगी, सुभ धरांगी अशोक ने बोत्रम के परचार के लिया अपने पोत्र महिंदर एवं अपने पोत्र संग मितरा को कहां बेजा? ये बेजा सेलंका में भारत में सीरा लेख का परचलन सबसे पहले सीरा लेख सीरा पर लिखी गई लेखनी वो किसने स्टार्ट करी थी वो करी थी अशोक ने किसने करी थी अशोक ने और अशोक के सीरा लेख आप याद रखीगा तोड़ कितने लीपी हैं इसके अशोक की यहां से बनता है आपका reasoning में कभी-कभी यह question दे जिता है कि इसमें से और चाटी है विसम क्या है आपको तीन लीपी का नाम देगा भाई यह ग्रोश्टी और ग्रीक और चौत्ती कुछ और देगा ऐसा हुआ है 2012 के सीजल एक्जाम में यह G.S. में नहीं बलकि यह question से आया था आपका reasoning में तो इसलिए आपको यह चारो लीपी याद लखनी है इसको note कर दीजिए और उपने note book में और इसको time से revise करना उसके बाद हम बात करते हैं Greek एवं अर्माइक लीपी का अभिलेक अफगानिस्तान से खरोष्टी लीपी का अभिलेक उस्तर पश्चिम पाकिस्तान से और सेज भारत से ब्राई लीपी के अभिलेक मिले हैं अशोग के अभिलेकों को तीन भागों में डिवाइड करा गया है तीन भागों में डिवाइट करा गया अशुक के अभी लेखों को पहला जो अभी लेख है वो है सीला लेख सीन पर लिखा हुआ लेख, पत्थर पर लिखा हुआ लेख इस्थम लेख, एक स्थम बनाया, एक पोल बनाया उस पर एक लेक निखा, उसको बहुत है इस्तमलेक, एक गुहा लेक, तो ये तीन लेक थे, अशोक के सीरा लेक की खोज, सबसे पहरे जो करी थी, वो करी थी, 1750 इस्वी में, वो करी थी आपका, पादरेटी, फैन थेलर ने, ठीक है, ये करी थी 1750 में, इनके अनुसार सीरा ल मैंुलर का नाम छिप गया, अशोक के अभि लेक पढ़ने में जो सफल विक्ती रहा, पहली सफलता जो पराप्त रूए, वो पराप्त हूए, अभा लेक पराप्त हूए, अटना सो सथिस में, वो किसने रीड करा, ये करा जेम가리 दें सपने, सब पर थांशोक के अभि लेक क किसने पढ़ा किसने रीड करा अगर एक्जाम में ये पूछेगा या फिक इसने सफलता प्राप्त करी अशोग के अभी लेक को पढ़ने में तो आप याद रखेगा उनका नाम उनका नाम है जेम्स प्रिंसेप और कब करी थी 1837 में देखिए सीरा लेक मिलतो गए थे 1715 में 1750 प्रास में मिलतो गए थे लेकिन रीड नहीं करे गए रीड किसने करे ये करे जेम्स प्रिंसेप ने इसलिए ये दोनों ही काफी इंपॉर्टन प्रेक्ट है अब बात करते हैं अशोग के परमुख सीरा लेक और उनमें वानित विसाय क्या क्या थे उनके बारे में देखिए जो सीरा लेक जो पहरा था उसमें जो अशोग ने निंदा करी वो करी पसू बली की निंदा पसू की हत्या करना बहुत बुराये वाला कारी ये पहले सीरा लेक में उसने लिखा दूसरा सीला लेक में इसमें वर्ण करा अशोक ने मनुश्य एवं पसू दोनों की चिकिस्ता विवस्ता का उल्ले किया जब हम दूसरा सीला लेक पढ़ते हैं तो हम उसमें पाते हैं कि अशोक ने आदमी, मदा मनुश्य और पसू दोनों के चिकिस्ता का गरस्ता करी थी अपने सासनकाल में उसके बाद हम बात करते हैं देखें तीसरा, चौथा, पांचवा, छटा, इतने इंपॉर्टन नहीं है माक्सिमम इंपॉर्टन है आपका साथवा और आठवा सीला लेक इन में अशोक की तीर्थ यात्राव का उलेक है इसमें यहापका साथवा और आठवा उसके बाद हम बात करते हैं ग्यारवे अभी लेक के बारे में ग्यारवे सीला लेक के बारे में इसमें धम की व्याख्या करी गई और बारवे सीला लेक में इसमें इस्त्री महापात्रों के नियुक्ती एवं सभी परकार के विचारों के सम्मान की बात करी गई थी तेरवा सिला लेख कापी इंपॉर्टन सिला लेख है तेरवा सिला लेख में इसने कलिंग युद का वरण करा किस परकार से उसका हिड़्डे परिवर्टन हुआ कौन से गुरू या कौन से बिख्शुक उसके सामने आया उन्हें क्या क्या परवशन दिये ये सब की सब इस्टेटमेंट हमको मिलती है अशोक के तेरवे सीला लेक में यहां से कोशन बनता है आपके एक्जाम में कर चाहिए आप MTS का गिजाम दे रहे हों, ADC का गिजाम दे रहे हों, CHS का गिजाम दे रहे हों Neredर थार्मिक जीवन बताने के लिए प्रेदि how कि हर मनुश्य को अपना एक धार्मिक जीवन व्यतित करना चाहिए अब बात करते हैं कि अशोक के इस्तंब लेखों की संख्या कितनी है सीरा लेखों की संख्या कितनी थी यह हमने देखी टोड़े मिला करके पोटीन अब बात करें इस्थम्ब लेकों की संख्या कितनी है साथ जो केवल और केवल ब्राही लीपी में लिखी गई है और ये जो संख्या है टोटे में लाकर करके दिखिया आफ वन टू तू त्री फूर परियाग संख्या किया कहा गया ये बताया गया है लेकिन आपसे एक्जाम में डैग यहां से यह कुशन्स पूसता है कि अशोक के इस्थम लेखों की संक्या कितनी है आगे हम बात करते हैं कोशामबी अभी लेख को रानी का अभी लेख कहते हैं तो वो है सात्वा, अशोक का सात्वा अभिलेक सबसे लंबा अभिलेक है, अशोक का सारे कोना इसको बहुत है कंदहार अभिलेक ग्रीक एवं अर्माइक भासाओं में प्राप्थ हुआ है, सामराज्या में मुक्यमंत्री एवं पुरोहित की नियुक्ति के पूर्व इनके चरित्र को काफी जाचा परखा जाता था जिसे उपदा परिक्षन कहा जाता है समराज की सायता के लिए एक मंत्री परिशद होती थी जिसमें सदस्यों के सिंकर कितनी होती थी 12 हो सकते थी, 16 होती थी और किसी किसी मंत्री परिशाद में कदी तभी 20 सदस्य भी होते थे प्रांतो की संक्रा कितनी थी अशोग के समय मौरे समराजर में प्रांतो की संक्रा थी टोटल 5, प्रांतो को चक्र कहते थे प्रांतो को चक्र कहते थे परसासन की सबसे छोटी एकाई गराम होती थी जिसका मुख्या कौन होता था गरामिक गराम का मुख्या गरामिक होता था और आगे बात करते हैं मैगस्निस के अनुसार नगर का परसासन तीस सदस्यों का एक मंदर करता था जो छे भागों में डिवाइड था समयतियों में डिवाइड था उसके 5, 6, 5, 30 तोड़े कितने मेंबर हो गए, 30 मेंबर यहां पर हो गए इसके बाद हम बात करते हैं फिलाल यहां पर इस सेक्सिंग बारे मौरे प्रांत और राजदानी उत्रापत की राजदानी क्या थी तक्षिला, अवंती राजदानी क्या थी उज्जैनी, कलिंग की राजदानी थी तोसली, दच्छनापत की राजदानी थी सुर्वणागिरी और प्रासी की राजदानी थी पाठ्ली पुत्र ये आप नोट करिए और इसको याद करिएगा आगे हम बात करते हैं कि जस्टिन के अनुसार चंद्रगुट मौरे के सेनाक में लगभग पचास हजार अस्वारो हिसैनिक नौ हजार आथी खाती एवं आठ हजार रत थे पुलू टार्क जस्टिन के अनुसार चंद्रगुट ने नंदो की पैदल सेना से तीन गुना अधिक संक्या में अधार्थ साथ हजार आदमों के लेकर संपूर्ण भारत को रौन डाला था युद्ध छेत्र में सेना का नेत्रत्व करने वाले अधिकारी नायक कराते थे और सैन्ने विभाग का सबसे बड़ा अधिकारी सेनापती होता था सैन्ने विभाग का सबसे बड़ा अधिकारी कौन होता है सेनापती ये काफी common questions है ये आपको पता होगा अर्थ सास्त्र में गुप्त चर को गुण पुरुस कहा गया है तथा एक ही इस्थान पर रहकर कारी करने वाले गुप्त चर को संस्ता कहा जाता है एक इस्थान से दूसरे इस्थान पर भ्रहमण करके कारी करने वाले गुप्त चर को संचार कहते थे क्या कहते थे संचार अशोक के समय जन पदिये नियालो के नियाधीस को राजुक कहा जाता था और important fact है आपका yellow part सरकारी भूमी को सीता भूमी कहा जाता था सरकारी भूमी को किस नाम से जाना जाता था वो जाना जाता था सीता भूमी से बिना वर्षा के अच्छी खेती होने वाली भूमी को कहते थे अदेव मातरक मैगसनेज ने भारतिय समाज को साथ वर्गों में बाटा है विभाजित करा है साथ वर्गों कौन कौन से हैं धार्सनिक, किसान, अहीर, कारिगर, सैनिक, निरिक्षक और सभासद स्वथ्यंत्र वैसे वर्थी को अपनाने वाली महिला को बोलते थे रूपा जीवा नंद वन्स के विनास करने में चंद्रगूर्ध मौरिय ने कस्मीर के राजा परवर्थक से सायता पराप्त की मौर्य सासन एक सो सैथिस वर्षो तक रहा मौर्य सासन कितने वर्षों तक रहा टोडल 137 वर्षों तक मौर्य वंस का अंतिम सासन कौन था याद रखे इसका नाम इसका नाम है ब्रह्म दरत इसके सेना पती पुश्य मित्र सुंग ने 158 सी इसा पूर्व में कर दी थी और मगत पर सुंग वंस की नेव डाली थी किसने डाली थी ये डाली थी पुश्य मित्र सुंग ने और जहां से फ्रेक्ट बनता है मौर्य वंस का अंतिम सासन कौन था वो था ब्रह्म दरत और मौर्य सासन कितना 137 वर्षों तक रहा तो इस वीडियो को एक बार और वाच करिए ध्यान से और important notes जो भी है yellow parts में आपका yellow से जो भी highlight कर रखा है इन सब को आप note करिए आज के इस वीडियो में बस के बने इतना ही अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्रेस को लाइक करिएगा और जो भी friend आपके competition के त्यारी कर रहे हैं उन तक इस वीडियो को share करिएगा अगर आपने इस चैनल को subscribe नहीं करा है तो subscribe करें और उसके तुरंत बाद उसके बाजू में आपको दिखाए देगा एक bell icon इस bell icon पे click करना ना भूले अगर आप subscribe करते हैं और bell icon पे क्लिक नहीं करते हैं तो आपको इस चैनल पर जो भी वीडियो अप्लोड होगा उसका notification आपको नहीं मिलेगा अगर आप इस bell icon पे click नहीं करते हैं तो आपको dedicated proper जाना पड़ेगा हमारे चैनल पर देखना पड़ेगा वीडियो कौन सा अप्लोड हुआ है सबसे best option आपके लिए रहेगा सबस्क्राइब करें और bell icon पे click करें और अगर आपको subscribe करने के बाद भी लेली के दो notification नहीं मिलते हैं तो मैं आपसे कहना चाहूँगा चैनल को unsubscribe करें दुबारा से subscribe करें क्या पता आपने इस bell icon पे click ना करा हूँ इसी के साथ लेता हूँ आपसे अरविदा मिलता हूँ जब एक नए वीडियो के साथ में bye bye take care and all the best